इस फार्मूला का एक यूज मैंने पिछले वीडियो में बताया था। मैंने बताया था कि अगर आप बल बढ़ाइएगा तो दाब भी बढ़ेगा, बल घटाइएगा तो दाब भी घटेगा, लेकिन area, area को बढ़ाइएगा तो दाब घट जाएगा, area घटाइएगा तो दाब बढ़ जाएगा। और उसी का दूसरा यूज हम यहाँ बताने वाले हैं। आप देखते होंगे कि जो धारहीन चाकू होता है, यानी कि भोथर चाकू जो होता है, उसके अपेक्षा जो तेज धार वाला चाकू होता है उससे समान बल लगाने के बावजूद भी तेज धार वाला चाकू से आसानी से कोई चीज़ कट जाता है, लेकिन भोथर चाकू रहता है, धारहीन चाकू रहता है, उससे आसानी से नहीं कटता है। इसके पीछे का कारण यही फार्मूला है। आप जब भोथर चाकू यानी धारहीन चाकू की आप बात कर रहे होते हैं, उस समय उसके धार पर जंग लग जाता है, मोटा हो जाता है। धार का मोटा होना यानी कि area बढ़ जाना, धार का area बढ़ जाएगा, धार का area बढ़ जाएगा तो दाब का होगा कम है। आप जो है सो बल समान लगा रहे हैं, लेकिन आपने क्या किया, area को ज़्यादा कर दिया, धार मोटा हो गया यानी कि area ज़्यादा कर दिए हैं, तो area ज़्यादा कर दिए हैं तो दाब का हो जाएगा कम। आपका बल उतना ही लग रहा है जो पहले लग रहा था, लेकिन अब आपका दाब कम लग रहा है क्योंकि आपने area बढ़ा। अपने चाकू का धार तेज कर लेते हैं। धार तेज करने का मतलब हुआ धार को पतला करना, यानी पतला करने का मतलब area को कम करना। area कम कीजिएगा तो दाब क्या होगा, बढ़ जाएगा, दाब बढ़ जाएगा। बल अभी भी आप उतना ही लगा रहे हैं जितना पहले लगा रहे थे, लेकिन आप चूंकि area कम कर दिए हैं तो दाब क्या होगा, ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। दाब बढ़ेगा तो कटेगा भी ज़्यादा। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर area आप कम कर दिए थे तो दाब ज़्यादा हो गया, और दाब ज़्यादा हो गया तो दबेगा ज़्यादा तो कटेगा ज़्यादा। और अगर area आप ज़्यादा कर दिए हैं तो भाई दाब कम हो जाएगा, दाब कम होगा, बल आप तो उतना ही लगा रहे हैं लेकिन दाब आपका कम है तो दाब कम तो कटेगा कम। आप समझ सकते हैं कि आपका बल समान रहने के बावजूद भी अगर आप area में कम ज़्यादा करते हैं तो आपका दाब भी कम ज़्यादा होगा और कटेगा भी कम ज़्यादा। आशा करते हैं कि आपको थ्योरेटिकली समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर आपको न्यूमेरिकली समझना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।